कि ये INFLATION होता क्या है, ठीक है, व्हाट इज INFLATION. कभी नाम सुना है इसके बारे में? INFLATION का हिंदी में मतलब होता है महंगाई। हर रोज सुनते हो ना न्यूज़पेपर, अखबारों वगैरह में कि महंगाई बढ़ रही है, धड़ल्ले से बढ़ रही है। कांग्रेस के समय में भी बढ़ी थी, बीजेपी के समय में बढ़ी थी। कोई भी गवर्नमेंट आ जाए इसको रोक नहीं सकती, महंगाई तो बढ़ेगी बढ़ेगी। तो आज की डेट में इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको पहले दिखाता हूं कि INFLATION रेट क्या है। देखिए, INFLATION की ना एक रेट होती है, हर साल गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि इस रेट से INFLATION बढ़ रहा है, मतलब महंगाई बढ़ रही है। तो दोस्तों अगर मैं अभी की बात करूं ना तो करंटली INFLATION है 7.44% का, 7.44%। इसका मतलब क्या है दोस्तों, जब आप सुनोगे ना तो बहुत सारे लोग तो हैरान रह जाएंगे, उनको तब ये पता लग जाएगा कि क्यों मैं कह रहा हूं कि एफडी वगैरह सारी वेस्ट ऑफ मनी है आपका, आप अपना पैसा एक तरीके से जला रहे हो। तो आप देखिए ये है INFLATION कैलकुलेटर, ठीक है, कोई भी खोल लेना। यहाँ पे जो मेरा पहला आया मैंने ओपन कर लिया। INFLATION कैलकुलेटर में अगर हम अभी देखें कि अगर आपके पास आज की डेट में 1 लाख रुपए है, ठीक है, तो आज की डेट का 1 लाख रुपए और 5 साल बाद का 1,40,000 रुपए बराबर हो जाएगा। इसका एक एग्जाम्पल देता हूं कि आज मान लो आपको किसी सामान को खरीदने के 1 लाख रुपए लगते हैं, तो 5 साल बाद वही सेम सामान को आप खरीदोगे तो 1,40,000 रुपए लगेंगे। इसका मतलब समझते हो कि आपका पैसा हर दिन घट रहा है अगर आप उसको इन्वेस्ट नहीं करोगे। अगर आप 1 लाख रुपए को घर में ऐसे ही छोड़ देते हो तो 5 साल बाद उसकी कीमत 60,000 रुपए रह जाएगी खाली, क्योंकि वही सेम सामान खरीदने के लिए आपको 40,000 रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। और इसी वजह से मैंने कहा कि एफडी वगैरह, आरडी वगैरह ये सारे वेस्ट ऑफ मनी है, क्योंकि यहाँ पे आपको रिटर्न नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि एफडी में आपको अभी करंटली कितना परसेंट मिल रहा है, 7 से 8%, 7 से 7.5% का बेसिक मान लो, किसी में 7.2 मिल रहा है, किसी में 7.4 मिल रहा है, और आरडी में भी सेम है। ज़्यादातर लोग इंडिया में एफडी कराने में विश्वास रखते हैं, बट आपने अभी देखा कि यहाँ पे अगर आप आज की डेट में एक एफडी कराते हो तो वो आपको कोई भी प्रोटेक्शन नहीं दे रही है आपकी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए, आपका पैसा बढ़ेगा नहीं। एक चीज हमेशा ध्यान रख लो, जब भी आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हो तो एक तरीके का नियम बना लो या रूल बना लो कि आपका जो इन्वेस्टमेंट का रिटर्न है दोस्तों वो हमेशा बड़ा होना चाहिए आपके INFLATION से। बट एफडी के केस में क्या हो रहा है, एफडी के केस में आपको यहाँ पे रिटर्न मिल रहा है 7.1% और INFLATION चल रहा है यहाँ पे 7.4%। कैसे पैसा बचाओगे, कैसे पैसा बढ़ाओगे, कोई तरीका ही नहीं है। आप अपना पैसा जला रहे हो एक तरीके से। अब यहां पे ये सिचुएशन क्यों आ रही है, क्योंकि यहां पे लोगों को इन्वेस्टमेंट के ऊपर तो भर भर के ज्ञान दिया गया है, लेकिन INFLATION के बारे में ज्यादातर लोगों को नहीं पता है। वो यहां पे सिर्फ सोचते हैं हमने इन्वेस्टमेंट करा दिया ना, बस हो गया। बट यहां पे उनको ये नहीं पता कि भाई INFLATION भी तो चल रहा है कुछ। आपको यहां पे अगर पॉजिटिव रिटर्न्स को You know अगर आपको कैलकुलेट करना है या पॉजिटिव रिटर्न्स बनाने हैं, यहाँ पे कुछ वेल्थ या कुछ पैसा बनाना है लॉन्ग टर्म में, तो आपका इन्वेस्टमेंट वाला पोर्शन तो हमेशा ज़्यादा होना चाहिए, इसका रिटर्न तो ज़्यादा होना चाहिए, तभी तो आपका पैसा बनेगा। समझ रहे हो नहीं समझ रहे? अगर सौ रुपये कमा रहे हो और सौ रुपये का ही खर्चा कर दिया तो फ्यूचर में क्या बचाओगे? अगर आपकी सरप्लस कमाई, मतलब अगर आप महीने का हजार रुपये कमा रहे हो और उसमें से आपका खर्चा है आठ सौ रुपए का, तभी तो दो सौ रुपए बचेंगे आपके। तो यही मैं चीज कह रहा हूं कि आप सिर्फ आंख बंद करके एफडी वगैरह में इन्वेस्ट मत करें।